तो हेलो डॉस्तो व पोगेवेक्स इंदि में वाँड़ है तो दोस्तो आज का वीडियो बहुत ही आमेजिंग होने वाला और बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक है तुझा टॉप 5 वाटरीटाइब पोकेमोन उफ एश दोस्तो तो मेरा इस También वीडियो को बनाने तो इसलिए दोस्तों तो मैं आज इस वीडियो में टॉप फाइव पोकेमोन आफ एश की बारे में बात करने वाला हूं तो ज्यादा वॉटर टाइप पकड़े नहीं है टोटल उसने बस छे वॉटर टाइप पोकेमोन पकड़े हैं दोस्तों मैं इसमें अलोला को इंक्लूड नहीं कर रहा हो सिर्फ कार्लोस तक याने कांटो टो कार्लोस जितने भी है उन सब में उसने टोटल छे वॉटर टाइप पोकेमोन पकड़े हैं तो उसमें से मैंने पाच सिलेक किये तो यह मेरी लिष्ट है अगर तुम लोगों कोई क्वाईरी जो अगरे याने कोई गड़ अगर दोस्तो टोटोडाइल परसनली फेवरेट मेरा भी पोकेमोन है अगर दोस्तो यह तोटोडाइल अब फरालीगेटर तक इवाल हो जाता ना यार तो बहुत ही मज़ा आता था और वह बहुत ही श्ट्रॉंग पोकेमोन बन का वाटर टाइप में पर दोस्तों ऐसा और दूस्तों टोटोडाल एक बहुती फ़नी पोकेमोन है एश का और बहुती मजा किया पोकेमोन है बढ़ ताकतर पोकेमोन है उसके पास बहुत सारे अटैक्स है जैसे बाइट अटैक हो चुका बाइट अटैक फिर हाइड्रो पंप वाटर गन और फिर और भी बहुत सारे अटैक्स है एश ने से जोटो रिजन में पकड़ा था और एश और मिष्टी ने दोनों उन्हें एक साथ पकड़ा था फिर उन में मैच हो गई थी और उसके बाद एश जीच चुका था तो फिर टोटोडाल एश ने रख लिया था इसलिए दोस्तों टोटोडाल हमारे पोकेमोन है और वह बूजल दोस्तों वीजल एक की बहुत बड़ा बहुत ही अच्छा ताकातवर वाटर टाइप पोकेमोन है एश का शिनो रिजन का दोस्तों आप तुम लोग के मन में सवाल उट रहेगा एश ने तो इस पोकेमोन को कभी पकड़ाई नहीं दोस्तों जिन दोनों ने के मुश्ण कर लिए यहीं ट्रीड कर लिए और उसके बाद वूजल एक भृट हाट आहर्ट принग से एश के साथ और बहुत ही ताकत वर और कि मन बन गया उसके पस भी अलगग अलग में बहुतर एट्रीन इस एक बॉटर जेट बम्ट हाइड्रो पंप और डबल स्लैप ऐसे बहुत सारे अटाइक से उसके पात दोस्तों इसलिए तो ब्यूजल हमारे लिश्ट में नंबर फूद पर अपनी पोजिशन बना पाता है और दोस्तों बता दो ब्यूजल के पास एक वालुशन भी है बट वह वाल नहीं हुआ इसलिए पोकेमोन है याने हमारा प्यारा स्कॉर्टल को आश ने पकड़ा था कैंटो रिजन में उसके जरने के दौन और दोस्तों स्कॉर्टल एक बहुत ही सक्ती सब्सक्राइब पोकेमोन नहीं तब का वाट टाइप का दोस्तों उसने बहुत ही बढ़िए ट्रेनिंग लिती अफ पर दिल आ गया तो इस लिए इस लिए वाइश के साथ आने के लिए तैयार हो गया और फिर आगे की जर्मी उसने कंटीन यू की दोस्तो अब मैं इसकी आटेक्स के बारे में बात करते हैं बहुत बढ़ी आटेक्स है बेस्के पास तो बहुत सरी आटक से तो में बोलनी पाऊंगा दोस्तों तो एश का वाटराइब पोकीबॉन था तब का कैंटो रीजन में और सब्सक्राइब गांद ऑना ही था तो इसको थर्ड पोजिशन पर आना ही है दूस्तों इसकी वह हमारे लिस्ट में थर्ड की पोज पूरी और इंज आइलेंड का है तो तुम लोग ने पता लगाई लिया होगा क्यों कौन सा है तो है लेपरस दोस्तों लेपरस इसलिए पर नंबर सेक्ट पॉजिशन पर इसलिए है यूदि अगर लेपरस नहीं होता और जालेंड में तो एश कभी वह पस नहीं आ पाता और क और यह ही नहीं बलकि ट्रीसी मिष्टी एश पिकाचू और टोगपी यह सब इसके पीट पे रहे है पूरे और इंज आलेंड में यह बहुत ही स्टॉंग पोकेमोन बचाती है और इसके और इंज लिग कप में भी इसने गेंगार के सामने टाइप मैच किया था दोस्तों य वैसे वह यह वाटर इस वैल आईश टाइप पोकेमोन थे तो यह थी सबसे पहले इस टाइप पोकेमोन भी बनती है तो इसके उपर अलग से वीडियो आ सकती है तो दोस्तो इसलिए लिश्ट में नंबर सेटी पोजिशन डेजप करती है हां गईस नंबर सेटेंड और कोई निंजा और अर्कोई किया अलबा गुपत रहना यह जाए बोडार सो भुट सबंद आप बाटो बॉहने ऊहर पड़ोन हैं तो तक भीगा और मतलब उनने करेंजा आए आपेमटर में उसे सपेशल अटैक है वाटर शूट अगें और दोस्तो बागी सब अटक्स है वाटर काफ वाटर और और सारी दरक वाटर बनागी जोस्तों इसी वयासे ग्रीमिंजा हमारे इस लिश्ट में नंबर वन की पोजिशन मोड़ करता है ग्रीजा के बारे में और बता नहीं चाहूंगा विग्व को पहल दोश्तों आज को लिए करने बहुत सारा लाइक रहां और तुम लोग को आराम से कम्प्रीट कर दोगा जोगा को एसी बहुत सारा सपोर्ट दे रहो चैनल पर यार तुम लोग को लिए अलग-अला कटेंट लाने और अलग-अडिटी स्किल के साथ आता रहूंगा अगर तु जो को नो नो देशिए ने लिए आपनों तब बाई बाई